हालो नमस्कर मित्रा नम्ही सवरप्त अमचे एडिवाता मधी स्वागत करता हूं आज अपन गेनारे numerical series work and energy चा class 9 चा work and energy गेतले आपन ठीके? थीन पाड गेतले हो ते ते या वर्चे जे numerical से ते या numerical series मधे गेनारे ठीके? तर या चैप्टर मधी किती टैप चे numerical से ते में तुमाला एकड़ा आज गेनारे ठीके? तो चला शुरू कर वे तो सगेत फर्स numerical का या आपन बगू? an electric pump has 2 kilowatt power an electric pump has 2 kilowatt power how much water will the pump lift every minute to height of 10 meter? how much water will the pump lift? how much water the pump lift every minute to height of 10 meter? okay? an electric pump has 2 kilowatt power power is 2 kilowatt or 2000 watt how much water will the pump lift every minute? every minute मझे time दिला है तुमाला 60 seconds एक minute दिला है every minute मझे 1 minute दिला है so time will be 60 seconds okay? height 10 meter दिले okay? height कीती दिले? 10 meter दिले okay? so अप्यल काड़ाचा है? अप्यल काड़ाचा है? amount of water lifted मझेस काड़ाचा है? mass काड़ाचा है? अप्यल काड़ाचा है? mass काड़ाचा है? okay? okay? so में जा लेक्चेर मझें पावर गेतला होता है? ते लेक्चेर मझे मझे मैं तुमाला पावर चेइक्सप्रेशन सांगेतला होता है? पावर चेए एक्स्प्रेशन का आस तो पावर इस इकोल स्टू वोग दैन अपटiksi चाहे इस एक्स्प्रेशन अप्लेला M काडनेशटी वापराई चाहे कस वापर ना चाहे थाम तो माला पावर P विल भी P वोग वापर्दकिया डैन का आस तो आपन आपन T बरबर काला आपलेल एक्स्प्रेशन पावर इज इकोल्स टू M G H आपन T ओके आपन या एक्स्प्रेशन लो रियर्रेंज करो कसा करनार है आपलेल M काडाएचे सो बाकी चे सगे टर्म्स टे इकोल्टू चे लेफ्साइड लगियुनाएचे फक्त M राइट साइड लटेवाएचे कासा करनार T इन्टू P cross multiplication P इन्टू T ओनर divided by M सो बच G N E H आएचा है सो G N E H इकड़ खाली हैनर is equals to M सो यह expression मदे अपनाते value टाख लेटर अप्राला M चे value बेटन जाएड ओके सो M is equals to M is equals to काया है P into T upon G into H ओके सो M is equals to P is 2000 watt into T is 60 upon G will be 10 consider करा तुम्ही into height height is also 10 ओके करला तो माला इत परंता सो काया आणर है x0 x0 cancel out x0 x0 high x0 cancel out x0 high x0 cancel out x0 high x0 cancel out जाला ओके आता काया और ले 200 into 6 200 into 6 सो काया आणर है 6 to the 12 and 20 as it is सो M will be equals to 1200 kg करला सुप्पा होता काय चाह अपड़ना होता काय के ला आपन power is equals to work upon time तया नंतर power is equals to M G आपन T आला आपला या एक्स्प्रेशन ओरन आपन M is equals to P into T by G into H काड़ला है जा त्सेगे वालू टाखले नी M आला ओके सो आपन जवे आपना next question काया है if 1200 Watt electric ion is used daily for 30 minutes used daily for 30 minutes how much total electricity is consumed in the month of April हाव मच टोटल एलेक्ट्रिक्सिटी एनर्जी इस कंजूम्ड इन मन्त ओफ एप्रिल ठीक है तर आपन आता है सगत पले गीवन लिउन गीवे सगत पलेगा दिले 1200 वैट एलेक्ट्रिक आया मंजेस पावर दिले आप लेला पावर इस इकोल्स टू 1200 वैट ओके यवड लक्षा ट्यावा प्रश्णात कदी कुटली वैट मदे दिली तर तुमला डोकेत लेकी स्ट्राइक जला पाजी कि दाट इस पावर ओके दाट इस पावर पुर्ची गोस्ट टाइम दिले 30 मिनिट्स टाइम किती दिले 30 मिनिट्स टाइम किती दिले 30 मिनिट्स आथा अपला इलेक्ट्रिकल इनर्जी काडता ना टाइम नेमी आर मदे लागना रे ठीके टाइम नेमी आर मदे लागना रे 30 मिनिट्स गे अरविल भी 30 दिवाड़ेक्ट्रिकल इति ग५र्ची दिवाड़क्रिकल इनर्जी ऑनकड्रिकल काये इनर्जी इनर्जी इकुल्स गें एनर्जी इंग मृन्दी इनर्जी करां यह बासा स्वर्मुला मदे यह сиг़ॉन मेर्दी अपला युख पृतेएinky desemृत तो energy will be equals to energy is equals to power किती दिला है 1200 ठीक है into time is 0.5 time is 0.5 so energy will be equals to 600 watt hour ठीक है किती आला 600 watt hour energy आला हाँ energy किती आला है per day चाए energy किती आला है per day okay तुम्हाला किती दिला है चाए 30 days 30 days का in month of April वी चाले so month of April मधी किती दिला है 30 days okay so you have to find the energy for 30 days so energy for one day is 600 watt hour so energy for 30 days will be energy for 30 days is equals to 30 into 600 it will be 18,000 watt hour okay 18,000 watt hour आता 18,000 ला आपन का है लो शोक्तो 18 kilowatt hour ठीक है 18 kilowatt hour so this will be equals to 18 units का अनर है 18 units so E is equals to किती आल है 18 units in month of April करड़ा सब आउता प्रस्णा काई आउगण नहोता energy is equals to power into time या expression वरून अपलेला क्याड़ाई चापता ठीक है तो आता आपन पूर्चा प्रस्णा की वे ओके सो पूर्चा प्रस्णा का है if the energy of a ball falling from a height of 10 meters energy of a ball falling from height of 10 meters is reduced by 40% is reduced by 40% how high will it rebound how high will it rebound मी या कोशन सेट्टी डाइग्राम काड़तों through that diagram I will explain you how to do okay so diagram काड़ूंगी वे आपन तो परंत according to question हा diagram है okay हाँ ball आहे हाँ H नुरून ड्रॉप केले हाँ ball ड्रॉप केले अंतर rebound होना रहे आणी H2 चा height वर्ती जाना रहे ठीके बट हाँ ball लित ग्राउंड पोजिशन लहे तो त्यमा 40% of energy is reduced 40% of energy is reduced त्यान अंतर अप्लेला H2 काड़ाएचे ठीके तर कसा काड़ना सेगत फेले given लिउन गीव अपन given मादे का है आणा रहे height H1 is 10 meter okay G acceleration due to gravity ला आपन 10 meter per second square consider करू okay ठीके आणी कहा है सांगेतले 40% 40% of potential energy is reduced ठीके जा माँ ball ground वर्ती है तो त्यामा ठीके 2 find कहा करेचा है find कहा करेचा अप्लेला height H2 find कहा करेचा है height H2 ठीके so ठीके so आपन पहले कहा करने रहे potential energy for height H1 काड़ू ठीके potential energy for height H1 काड़ू ठीके सांगेतले 40% of energy is reduced मग या potential energy मदला 40% आपन minus करूए मग जे remaining energy असल थी for height H2 असल ठीके energy वरून आपन height H2 काड़ू ठीके ठीके सांगे पहले करने रहे आपन potential energy for height H1 is equal to काड़ू M into G into H ठीके काड़ू रहे मग is equal to M is G is 10 so into 10 into H is also 10 so 10 10 जा 100 so potential energy at height H1 is 100 M joules करला potential energy at H1 काड़ू 100 M joules so आता काड़ू रहे आपन 40% of potential energy is reduced so 40% of this energy is reduced so reduced energy is equals to reduced energy is equals to किती 40% of 100 M joules ठीके 40% of 100 M joules मंजे किती 40 upon 100 into 100 M joules okay so इतवन 100 100 cancel will so किती आला प्रेला 40 M joules so 40 M joules energy is reduced okay 40 M joules energy is reduced so remaining energy किती रहाना रहे total energy किती होती अपली 100 M ते तुन 40 M reduced रहे so remaining energy किती रहाना रहे remaining energy will be 60 M okay 60 M joules so remaining energy remaining energy किती रहाना रहे remaining energy is equals to 100 joules 100 M joules minus 40 M joules which is equals to 60 M joules which is equals to 60 M joules okay अपला रहे remaining energy रहे remaining energy is मंजे का है potential energy at height H2 बर बर 40% reduced रहे रहे H2 सटी का है energy रहे रहे 60 M joules so अपनी रहे now potential energy at height H2 is equals to 60 M joules बरबर है potential energy at H2 कारें की 40% reduce रहे so potential energy at H2 will be M into G into H2 is equals to 60 M बरबर so M M gets cancelled equal to बरबर G H2 is equals to 60 okay so H2 is equals to 60 by G 60 by G so it will be 60 by G is 10 so 00 cancel so H2 will be equals to 6 meter कर ला H2 is equals to 6 meter कर ला कसा आला आपन पहले potential energy at H1 कार ला ठीक है 100 M J आला तेज़ान तर तेज़ान 40% reduce केला so 40% reduce का है 40 M J so हाँ reduced energy total energy मदन कार ला तो remaining energy बेटला remaining energy is energy required for H2 so potential energy at H2 is equals to 60 M तेचे तोन आपने H2 बेटला कर ला कर ला तुम्हाला स्वाज आपन इतस थांगिया बाकिजी जी प्रश्न हैता आपन ते नेक्स पार्ट में देगी है तो परंते तुम्हें वीडियो ला लाइक करा शेर करा सब्सक्रेब तर नकिस करा आपन नकिस बेटू पूर्चाई वीडियो में दे ओके